गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम टू संद माइकल्स एकैडमी बेतियाज, एलर्निंग क्लास ओफ हिंदे स्टैंडर्ड टू बच्चों, आज हम लोग पार्ट आठ जिसका शिर्षक है मैं हूँ आम, उसका प्रशन उत्तर तथा बुक वर्ट करेंगे पहला, शोभित की मा बाजार से क्या खरीत कर लाई थी? उत्तर, शोभित की मा बाजार से आम खरीत कर लाई थी दूसरा, शोभित ने किस चीज का सपना देखा? उत्तर, शोभित ने आम का सपना देखा तीसरा, शोभित का सपना कब तूटा? उत्तर, मा की आवाज सुनकर शोभित का सपना तूट गया लिखित प्रश्न, पहला, आम देखकर शोभित प्रसन क्यों हुआ? उत्तर आम देखकर शोबित इसलिए प्रसन हुआ क्योंकि आम शोबित का पसंदीदा फल है दूसरा मा ने शोबित को कितने आम दिये उत्तर मा ने शोबित को दो आम दिये तीसरा सोने के बाद शोबित ने क्या देखा उत्तर, सोने के बाद शोभित ने यह देखा कि टोकरी से उड़ उड़ कर आम हवा में लहराते हुए उसके पास आ रहे थे चोथा, शोभित सपने में किन किन आमों से मिला उत्तर, सोभित सपनी में मैगी फेरा इंडिका, सफेदा आम, तोता परी आम, चौसा आम, अलफांसो आम, लंगडा आमों से मिला पाच्वा, मा ने शोभित को उठाते हुए क्या कहा? उत्तर मा ने शोभित को उठाते हुए या कहा कि जल्दी उठो स्कूल नहीं जाना है क्या जटपट तयार हो जाओ तुम्हारा मैंगो शेक तयार है अब हम लोग पाट में आये कुछ प्रशनों को देखेंगे पाट के आधार पर निमलिखित वाक्यों के सामने सही या गलत लिखो पहला आम का असली नाम मैगी फेरा इंडिका है उत्तर सही दूसरा लंगडा आम सबसे पहले लखनों में पैदा हुआ था उत्तर गलत तीसरा दर्शहरी आम सबसे पहले मलिहाबाद में पैदा हुआ था उत्तर सही चोथा मा ने शोभित के लिए मैंगो शेक बनाया था उत्तर सही पाच्वा तोतापरी और अलफानसो आमो के नाम है उत्तर सही आगे देखेंगे समझो और लिखो बच्चों मैं आशा करती हुँ कि आपको यह प्रश्ण उत्तर अच्छे से समझ में आया होगा तो आपका आज का गिरी कार्य है कि प्रश्ण उत्तर को अपने उत्तर पुस्तिका में और पेज नंबर पच्चास और इक्यावन अपने बुक में करेंगे धन्यवाद